So hey guys, this is Abhishek and I welcome you all in this great learning platform. So guys, finally यार क्लास सिक्स एंड नाइन्थ का रिजल्ट आ चुका है। ई लॉटरी का आप लोग यहाँ पे वेबसाइट पे आप लोग देख ही चुके हो। जैसे ही गाइस हमने जस्ट रिजल्ट आने के पहले ही वीडियो को पब्लिश कर दिया था, उसमें आपको हमने बता दिया था, क्योंकि हमारी मैडम से बात भी हो चुकी थी, तो हमको पता चल गया था गाइस कि ये रिजल्ट बहुत ही जल्द अब आ जाने वाला है। ये चीज़ हमने टेलीग्राम ग्रुप में भी जो भी वहाँ पर लोग जुड़े हुए हैं हमसे, उनके साथ हमने ये चीज़ पहले से ही शेयर कर दिया था। तो यार इलेवंथ के स्टूडेंट आप लोग भी एकदम टेंशन मत लो, है ना, आप लोग का भी बहुत ही जल्द आ जाने वाला है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जैसा कहा था गाइस उन्होंने कट ऑफ और मेरिट के लिए थोड़ी एनालिसिस की जानी है ना, जितने भी स्टूडेंट वहाँ पे पार्टिसिपेट किए हैं तो थोड़ा उस हिसाब से थोड़ा उस हिसाब से एनालिसिस करके जो है कट ऑफ को जारी किया जाएगा इलेवेंथ क्लास इलेवेंथ के लिए। सो गाइस BHU की वेबसाइट पे यहाँ पे देख रहे हो गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए आ चुकी है ना। तो गाइस यहाँ पे गर्ल्स एंड बॉयज़ यानी सिक्स एंड नाइन्थ के लिए दोनों के लिए काउंसलिंग डेट आ गई है और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है और कहाँ लेके जाना है वो सब कुछ यहाँ पे आ गया है क्लास सिक्स एंड नाइन्थ के लिए, बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए, ठीक। चलो गाइस हम आपको एक एक करके बता देते हैं, है ना। तो देखो गाइस, सो गाइस जब हम नोटिस खोलेंगे तो कुछ इस तरह का इन्होंने ऐसा है ना फोटो वोटो खींच के पीडीएफ बनाया हुआ है। तो इसमें काशी हिंदू विश्वविद्यालय का ऊपर आपको दिख रहा है सिंबल लगा हुआ है, ये सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल की तरफ से है। यहाँ पे लिखा है गाइस कि range of range of lottery rank for provisional admission in session 2021 से लेकर 2022 तक, ठीक, in central Hindu boys school Kamachha Varanasi. ये गाइस फर्स्ट लिस्ट आपकी जारी कर दिया गया है। और याद रखना गाइस ये सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल के लिए, ठीक, ये गर्ल्स के लिए नहीं है। सो गाइस ये सेंट्रल हिंदू बॉयज़ के लिए यहाँ पे फर्स्ट लिस्ट आपका जारी कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लास सिक्स एंड नाइन्थ के लिए डेट ऑफ काउंसलिंग आपको दे दी गई है चौदह नौ दो हज़ार इक्कीस ट्यूसडे, और डेट ऑफ काउंसलिंग जो है क्लास नाइन्थ के लिए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस वेंसडे, ठीक है। अब देखो बुलाया किसको किसको गया, लॉटरी रैंक आप यहाँ पे देख ही सकते, लॉटरी रैंक जो गाइस जो आपके लॉटरी रिजल्ट जारी किया गया उसमें आपके रैंक बने होंगे, ठीक, उसमें आपके रैंक बने हैं। तो उस हिसाब से यहाँ पे गाइस अगर बात की जाए अनरिजर्व को तो एक से लेके चालीस तक बुलाया गया है, ठीक, कि एक से लेके गाइस चालीस रैंक तक बुलाया गया है। और नाइन्थ में बात करें तो एक से लेके तिरपन तक, और एससी कैटेगरी की बात करें एक से लेके दस तक, और नाइन्थ में बात करें एक से लेके बारह तक। एसटी में बात करें गाइस सिक्स के लिए एक से लेके पाँच तक, और नाइन्थ में बात करें गाइस एक से लेके आठ तक, है ना। ये रैंक्स हैं, लॉटरी रैंक आपके। और उसी तरह guys O B C N C L और पी सी ओ एच। अच्छा जिनको नहीं पता है पी सी ओ एच का मतलब होता है फिजिकली चैलेंज, ओ एच का मतलब होता है गाइस ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड बच्चे, ठीक। अब देखो ये आपकी फर्स्ट लिस्ट है। अच्छा ये चीज़ देखो लिखा है ना, जैसे कि O B C N C L का लिखा हुआ है एक से लेके तेरह है, क्लास सिक्स का है, और ये नाइन्थ के लिए लिखा है एक से लेके अठारह। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो इसका रिजल्ट है O B C N C L का मेल का क्लास नाइन्थ के लिए, तो यहाँ पे गाइज एटीन स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका है ना। 18 स्टूडेंट को आपको यहाँ पे देख पा रहे हो जिनका जो गाइस रेड लिस्ट में नाम है। रेड लिस्ट मतलब क्या है, फर्स्ट मेन लिस्ट, मतलब ये ऐसे बच्चे हैं जिनको CHS ने सेलेक्ट कर लिया ई लॉटरी के लिए। अब ये बच्चे अगर CHS में पहुंच जाते हैं सही सलामत, है ना, मतलब सारा कुछ लेके, अभी डॉक्यूमेंट के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे और चीज़ें बताएंगे। तो अगर ये सारे 18 के 18 बच्चे इसमें पहुंच जाते हैं तो यहाँ पे गाइस टोटल 18 बच्चों का नाम CHS ने सेलेक्ट किया है ऊपर से टॉप से। तो गाइस मान लो अगर 18 में से 10 पहुँच गए, 8 नहीं पहुँच पाए, तो बाकी फिर उसके बाद सेकेंड मेरिट लिस्ट आएगी, है ना, फिर उसके जस्ट नीचे वाले बच्चों को कॉल किया जाना है। तो बहुत ज़्यादा वैसे नीचे तो नहीं जाता है, लेकिन फिर भी 18 में से 18 पहुंच जाएं पूरे तो ये भी मुश्किल है, है ना, ये भी कहना बहुत ही मुश्किल रहता है। कुछ बच्चे यार किसी कारणवश नहीं जा पाते हैं। तो गाइज़ ये चीज़ आप देख रहे हो, मतलब यहाँ जो रेड लिस्ट है वही यहाँ पे कॉल किया गया है पहली मेरिट लिस्ट में, यही बताना आपको चाह रहा था, पहली जो लिस्ट निकली है। और रही बात BHU एम्प्लॉय वार्ड के, ये सब तो गाइज़ कोई है ना, एम्प्लॉय वार्ड का तो आप देखो ही मत, क्योंकि यहाँ पे सभी कैंडिडेट को उनको बुलाया गया है, मतलब जो भी बच्चे वहाँ पे फॉर्म भरे होंगे एम्प्लॉय वार्ड से तो उनको तो यार सभी को बुलाया गया है, तो उनके लिए आपको एकदम टेंशन नहीं लेना है। आप इन मेन चीज़ों पे ध्यान दो जो ऊपर अनरिजर्व्ड में लिखा हुआ है। अनरिजर्व मतलब क्या, जनरल कैटेगरी, जिसको कोई रिजर्वेशन नहीं मिला है, ऐसी कैटेगरी। फिर उसके बाद आपका S T, S C, O B C, N C L और ये फिजिकली चैलेंज कैटेगरी आती है, ठीक। अब देखो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो लिखी हुई, मैं एक एक चीज़ आपको पढ़ दे रहा हूँ और गाइस बहुत ही अच्छे से समझा भी दे रहा हूँ। नोट करके क्या लिखा है कि प्रथम काउंसलिंग, यानी जो आपका फर्स्ट काउंसलिंग है, ठीक। देखो प्रवेश की प्रक्रिया के पश्चात यदि कोई सीट रिक्त बचती है तो काउंसलिंग के तो गाइस काउंसलिंग की द्वितीय लिस्ट और तिथि जारी की जाएगी। यानी कि आपका गाइस कुल कहने का मतलब यही कि जब फर्स्ट लिस्ट आपका जितना स्टूडेंट को कॉल किया गया है, अगर उसमें से कोई सीट बच जाती है तो यार सेकंड आपका जो है मेरिट लिस्ट यार यार जो है सेकंड लिस्ट आपका जारी किया जाएगा, फिर उसकी दूसरी डेट आएगी। तो समझ रहे हो, ऐसा है, है ना, उसके नीचे वाले रैंक को बच्चों को फिर बुलाया जाएगा। तो ऐसा करके होता है यहाँ पे एडमिशन। अब अगर बात करें तो देखो यहाँ पे बहुत ही आवश्यक सूचना लिखा हुआ है, मैं एक एक चीज़ आपको पढ़ दे रहा हूँ, थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ क्लास सिक्स और नाइन्थ के लिए। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, प्रवेश का स्थान यानी जाना कहाँ पे है, समय क्या है और क्या क्या आपको वहाँ पे लेके जाना है, ये चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो गाइस प्रवेश मतलब एंट्री या काउंसलिंग के लिए आप देखो समय आपको टाइम दे दिया गया है, सुबह आठ बजे से लेके दोपहर बारह बजे तक, यानी वहाँ पहुँच जाना है। और काउंसलिंग का जो स्थान है यानी प्लेस है central Hindu boys school Kamachha Varanasi में, ठीक। अब आपको फीस, अच्छा बच्चे पूछते हैं ना कि कितना पैसा वैसा लेके जाना है, तो देखो गाइस अपने पर्स में जो है, अपने पापा के पर्स में इतना ज़रूर चेक कर लेना कि पाँच हज़ार मिनिमम तो होना ही चाहिए क्लास सिक्स और नाइन्थ के लिए, मिनिमम मतलब पाँच हज़ार तो होना ही होना चाहिए, और दो चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ले लेना, है ना। तो ये चीज़ है गाइस। अब बाकी S E T twenty twenty one का रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यानी जो आपने फॉर्म भरा था प्रूफ के लिए कि आपने फॉर्म भरा है, उसका वो फॉर्म ले लीजिएगा और जो आपने फ़ोटो लगाई है, ठीक, पासपोर्ट साइज़ की चार रंगीन फ़ोटो यानी चार कलर फ़ोटो ले लीजिएगा। पांचवा नंबर पे लिखा है कि कक्षा पाँच और आठ, यानी कि जो सिक्स में एडमिशन लेना चाह रहे हैं वहाँ पे मतलब जाएंगे सिक्स के लिए, वहाँ पे गाइज आपको सिक्स वाले स्टूडेंट के लिए क्लास फिफ्थ का अपने जो मार्कशीट है वो लेके जाना है। और सिमिलरली क्लास नाइन्थ में जिनको बुलाया गया है, ठीक, आप वहाँ पर अपना रैंक देख सकते हो उस हिसाब से, है ना, और उतने ही रैंक के बच्चों को बुलाया गया है, उतने ही बच्चों को गाइस बुलाया गया है काउंसलिंग के लिए फर्स्ट लिस्ट में। तो गाइस नाइन्थ वालों के लिए भैया तो याद रखना एट्थ का अपना मार्कशीट जो है, जो स्कूल से आपको मिला ही होगा, है ना, तो वो तो ओरिजिनल लेके जाना ही जाना है, साथ में आपको उसका छाया प्रति यानी बोले तो फ़ोटो स्टेट लेके जाना है। और सुनो क्या लिखा है, पूर्व के विद्यालय द्वारा जारी किया गया जन्म तिथि प्रमाण पत्र, यानी गाइस जो आपके विद्यालय आपके आपके स्कूल के द्वारा जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको स्कूल से मांग लेना है, या शायद आपको मिला भी होगा तो वो भी लेके जाना है। आपके पास टाइम है ना, ऐसे बहुत ही टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। टाइम एक एक चीज़ को यहाँ पे पढ़ लो, मैं आपको समझा दे रहा हूँ, और प्रेम से सारा चीज़ इकट्ठा कर लो। जिनको जाना है, ठीक, जिनको बुलाया गया अभी फ़िलहाल, वो अभी ध्यान दिए रहो। सातवां नंबर पे क्या लिखा है, जो बच्चे ओबीसी आते हैं, ओबीसी एनसीएल में, और एनसीएल मतलब नॉन क्रीमी लेयर, ये हमने समझाया हुआ है, समझ रहे हो, एससी एसटी दिव्यांग कैटेगरी के लिए, तो इनके भी गाइस कुछ अलग सर्टिफिकेट है, क्योंकि रिजर्वेशन मिला है ना, तो रिजर्वेशन के लिए गाइस रिजर्वेशन कैटेगरी तो यही है, ओबीसी एनसीएल और एससी एसटी और फिजिकली चैलेंज बच्चों के लिए, तो उनको भाई अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा कि कौन सी कैटेगरी में है, और उनका ओरिजिनल सर्टि वो गाइज ओरिजिनल होना चाहिए, और साथ में एक फ़ोटो स्टेट भी आप लोग रख लेना, समझ रहे हो। तो अब देखो ये चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि केंद्र सरकार के निर्धारित प्रारूप पर और सक्षम अधिकारी द्वारा जारी उनकी कैटेगरी संबंधित नवीनतम प्रमाण पत्र, ठीक है, जो लागू होगा। अब क्या है इसका मतलब, अभी ये सातवें और आठवें का क्या मतलब है, ये ऑलरेडी मैं आप मेरा रिजर्वेशन वाला वीडियो देख लो, है ना, इस वीडियो के ख़त्म होते ही फटाक से जो भी रिजर्वेशन बच्चे हैं, रिजर्वेशन वाले जिनको कैटेगरी कुछ भी सर्टिफिकेट चाहिए, डॉक्यूमेंट, है ना, वो आप प्लीज़ रिजर्वेशन वाला मेरा वीडियो देख लो, सब क्लियर हो जाएगा, है ना, कि कहाँ कहाँ से आपको किनका सिग्नेचर मान्य होगा उस पर। नहीं पता चला इधर उधर से बनवा के लेके गए, इधर उधर से आप लोग बनवा ली कैटेगरी सर्टिफिकेट, फिर वो भी मान्य नहीं होगा, आप समझ रहे हो, आपका एडमिशन फिर वहाँ से हट काट दिया जाएगा नाम। तो ये चीज़ देखो, तो इस सेम वही है पी सी ओ एच के लिए, समझ रहे हो। अब मैंने उस रिजर्वेशन वाले में सब कुछ बड़े अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अब देखो यहाँ पे ये नौवें नंबर पे बी एच यू एम्प्लॉय वार्ड के लिए बात रखी गई है, और दसवें नंबर पे गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। जो बच्चे बोलते हैं ना कि वो टीसी के लिए कि भैया क्या टीसी उसी समय तुरंत देना पड़ेगा हमें, तो देखो गाइस ऐसा अगर आपके पास अभी से मिल जाता है तो ठीक है, आप लोग बनवा के लेके चले जाओ, स्कूल से मांग लोगे, वो लोग बढ़िया से ना मुँह ठप्पा लगा के आपको दे देंगे। लेकिन फिर भी अगर किसी कारणवश बहुत ही मतलब हो गया ऐसा कि यार नहीं यार टीसी बस घट गया अपने पास, टीसी नहीं मिल पाया स्कूल से, तो कोई दिक्कत नहीं है, CHS में आपको वन वीक का टाइम दिया जाएगा।
कि आप जो है स्कूल से प्लीज़ टीसी लेते आइए अपने, है ना, वन वीक के अंदर। और ऐसा हमारे साथ भी हुआ था, जब मेरा भी एडमिशन हुआ था तो टीसी भी हमारा तुरंत नहीं मिल पाया था, है ना, क्योंकि मैंने ऑलरेडी किसी स्कूल में एडमिशन ले लिया था। अब वहाँ से टीसी वो लोग तुरंत दे ही नहीं रहे थे, तो बाद में उन्होंने वन वीक में थोड़ा सा, है ना, दो चार दिन बाद ही मिला था CHS में एडमिशन होने के बाद। तो अगर जिसका नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है ना, थोड़ा टाइम है आपके पास, आप लोग को टाइम दिया जा रहा है एक वन वीक का, आप लोग प्लीज़ जाके स्कूल से ले लीजिएगा। और देखो ग्यारहवें नंबर पे क्या लिखा है कि अंतिम विद्यालय द्वारा जारी चरित्र प्रमाण पत्र, है ना, आपका चरित्र कैसा है उसका प्रमाण पत्र, मतलब आपका जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, वो भी देखो स्कूल के द्वारा, है ना, स्कूल से आप लोग बनवा लीजिएगा। ये सब आपको टेंशन नहीं लेना है, आप लोग को मांग लेना है बस जाके उधर कि भैया हमको देखो ऐसा हाथ में नोट किए रहना कि सर जी हमको कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना के फटाफट दीजिए, टीसी बना के हमारा दीजिए, यहाँ से निकलना है, हम जा रहे हैं CHS में, ऐसा बोलना है ना। तो देखो यहाँ पे ट्वेल्थ नंबर पे क्या है, अभ्यर्थी अपने आधार कार्ड की मूल एवं छाया प्रति साथ लाएं। अब देखो आधार कार्ड का अपना ओरिजिनल जो है, जो भी आपका आधार कार्ड का है ना, उसमें जो भी गलत सही लिखा है उसको, अब जो भी आपका गलत सही बना है, फोटो काला आया है गोरा आया है, उससे कोई फ़र्क नहीं है। अपना आधार कार्ड है आपके पास, आप लोग उसका प्लीज़ आधार कार्ड का ओरिजिनल ले लेना और साथ में एक फ़ोटो स्टेट भी करवा लेना, हो सकता है फ़ोटो स्टेट वहाँ पे सबमिट हो आपका, तो समझ रहे हो। अब देखो यहाँ पे देखो फोटो स्टेट लिए रहना, जो भी आप डॉक्यूमेंट ले रहे हो उसका एक एक दो दो फोटो स्टेट अपना करवाए रहना है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो, क्योंकि वहाँ जाने पे जब आपका मांगा जाएगा यार तो फिर वही दिक्कत होगी, आप इधर उधर भागोगे। और देखो थर्टीन नंबर पे क्या लिखा है कि काउंसलिंग या, या काउंसलिंग या प्रवेश के समय अभ्यर्थी या उसके अभिभावक द्वारा निर्धारित समय व स्थान पर उपस्थिति सुनिश्चित नहीं करने की दशा में प्रवेश की पात्रता समाप्त हो जाएगी। ये तो यार मैं पहले से ही समझाता हूँ कि मतलब अगर उसी समय नहीं पहुँच पाए एग्जैक्टली, ऐसा नहीं कि आप सुबह हो रहा था नौ से बारह आपको टाइम दिया गया था या आठ से बारह, आप पहुँच रहे हैं गाइस शाम के चार बजे और फिर आप कह रहे हो लो यार मेरा एडमिशन ले लो, तो ऐसा नहीं है। उसी टाइम के बीच में और उतने जितने बच्चों को कॉल किया गया अगर नहीं पहुँच पाएंगे तो आप बाद में पहुँच, आप बाद में कभी जीवन में कभी दोबारा पहुँच जाइए, कितना पैसा लगा लीजिए, आपका कुछ एडमिशन नहीं हो पाएगा उधर, समझ रहे हो। फिर सेकेंड मेरिट लिस्ट आएगी, फिर उनको चांस मिलता है। तो ये चीज़ बहुत ही स्ट्रिक्ट है यहाँ पे। और फोर्टीन नंबर पे बात करें, प्रवेश सुनिश्चित होने पर उसी समय फ़ीस भी जमा करना होगा, यानी कि जो भी आप पाँच छः हज़ार रुपये घर से ले गए वहाँ पे बताया जाएगा आपको, मतलब मिनिमम आप लोग पाँच हज़ार रुपये तो ले ही लेना और दो चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा रखे रहना, समझ रहे हो। तो उतना तो गाइस देखो जो फीस है आपको वहीं पर तुरंत ही जमा करना होता है, ये भी चीज़ हमने आपको पहले वीडियोस में बता चुके हैं। फिलहाल आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो लिखा हुआ है, वरना आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। और रही बात पंद्रहवें नंबर की, तो गाइस प्रवेश के लिए अलग से कोई बुलावा है ना, मतलब कि आपके लिए एडमिशन के लिए कोई अलग से आपको एरोप्लेन नहीं दी भेजा जाएगा CHS से कि जाओ भैया इसमें बैठ के आप चले आओ, है ना, ऐसा कुछ नहीं होगा। जो यहाँ पे बता दिया गया है, यहाँ पे नाम वाम सबका आ गया है भाई, देख लो कितने से कितने रैंक है, डेट आ गया है, स्थान बता दिया गया है। प्लीज़ आप लोग अपने पेरेंट के साथ जो है वहाँ पे चले जाओ सारा डॉक्यूमेंट लेके, कुछ डरने वरने की बात नहीं है। और देखो 16 नंबर लिखा है काउंसलिंग के लिए बुलाया जाना प्रवेश की सुनिश्चितता नहीं है, है ना। ये भी मत सोच लेना कि यार चलो काउंसलिंग के लिए तो बुला ही दिया गया, नाम तो आ ही गया है रैंक में, तो गांव भर में इसे ढिंडोरा पीट देते हैं, हो गया CHS में, तो ये भी मत बोलना, अभी पहले जाना है ना। होता क्या है कि यार देखो बहुत सारे स्टूडेंट पहुँच पहुँच तो गए, कुछ लेट पहुँच गए, कुछ के पहुँचे तो डॉक्यूमेंट ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, या फिर किसी कारण से फिर उनका एडमिशन नहीं हो पाता है, समझ रहे हो। तो अगर ये सब चीज़ आप क्लियर रखोगे, जितना यहाँ पे लिखा है बस आप उतना चीज़ क्लियर रखो, फिर आपका एडमिशन को रोक नहीं सकता CHS में, समझ रहे हो। जिसका रैंक लिस्ट में नाम आया है उसको कोई रोक नहीं पाएगा, तो ये चीज़ है। तो इस लाइन का 16 लाइन का केवल इतना ही मतलब था कि मतलब इतना ही मतलब था कि यार काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है, तो एकदम से ऐसा नहीं कि सिर्फ बुलाया जाना ही आपका वो मान लो कि आपका एडमिशन हो गया। जो भी डॉक्यूमेंट है, बाकी चीज़ें जो चेक की जानी है वो सब वहाँ पे की जाएगी, उसके बाद ही आपको एडमिशन मिलता है। और जो फाइनली गाइस सत्रहवां नंबर पे लिखा है कि प्रवेश या काउंसलिंग के समय अभ्यर्थी के नामांकन से संबंधी संपूर्ण प्रमाण पत्र उपलब्ध होना अनिवार्य है, समझ रहे हो। मतलब यही कहना, टोटल यही कहने का मतलब है कि भैया जितना आपसे प्रमाण पत्र मांगा गया है कि आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म, फ़ोटो, जो भी 3-4 फ़ोटो मांगा गया है, उसके बाद ये सब सर्टिफिकेट्स और उसके जो फ़ोटो स्टेट हैं, कैटेगरी सर्टिफिकेट हैं, तो समझ रहे हो जिसका जिसका मतलब रिजर्वेशन है, तो ये सब चीज़ गाइज आपको होना बहुत ही ज़रूरी है उधर। और इसके बाद अगर पहुंचते हो तब तो यार आपका एडमिशन होना तय है। और इसमें से अगर यार टीसी को अगर छोड़ दिया जाए फ़िलहाल, अगर नहीं है तो फिर यार दिक्कत हो सकती है आपको बाद में, फिर इधर उधर दौड़ना पड़ेगा, क्योंकि टाइम बहुत कम रहता है ना उधर, जितना टाइम आपको दिया गया है उतने ही तो टाइम में एडमिशन होना है। तो ये चीज़ बहुत ही खास आप लोग ख्याल रखिएगा।
देखो गाइस, गर्ल्स में जो है आपका टाइम दिया गया है 10 से 12, ठीक 10 से 12 टाइम दिया गया है सुबह का। और यहाँ पे आपको जो स्थान है आपका CHS girls school है, यानी सी यानी सी एच जी एस में जाना है, central Hindu girls school Kamachha Varanasi. जो दूर के बच्चे हैं प्लीज़ आप लोग गूगल मैप कर लीजिएगा तो आप तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। रही बात आपको फ़ीस कितनी ले जानी है, कम से कम मतलब पेरेंट्स को ध्यान रखना कि पेरेंट्स के पास आपके साढ़े चार हज़ार रुपये यहाँ पे अप्रॉक्स लिखा गया है, मतलब पाँच छः हज़ार रुपये आप लोग रखे रहिएगा अपने पास में, है ना, उतने में ही आपका काम हो जाना है। और गर्ल्स आप लोग प्लीज़, है ना, जो ये सब लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट आप लोग एकदम चिंता मत करिए, जो बॉयज़ में लग रहा है वही यहाँ पे भी लग रहा है, तो जो बॉयज़ में चाहिए वही गर्ल्स में भी डॉक्यूमेंट चाहिए, तो आप लोग एकदम टेंशन मत लो। और यहाँ पे एक चीज़ और लिखा गया है भैया कि जो लॉटरी का रिज़ल्ट है, मतलब अगर उसमें बच्चे नहीं पहुँच पाते हैं, मतलब वहाँ पे काउंसलिंग के समय बच्चे नहीं पहुँच पाते हैं जितना बुलाया गया है, तो भाई सेकेंड लिस्ट भी आएगी। लेकिन गाइस सीट बहुत कम है गर्ल्स में, तो बहुत ही मुश्किल है। अगर बच्चे मान लो पहुंच ही गए 2-3 लोग, बहुत ज़्यादा सीट तो दिख नहीं रही है, पहुंच गए फटाफट तो फिर भरी जाएगी, और बहुत मुश्किल से ही शायद दूसरी लिस्ट आएगी। तो ये चीज़ है, मैं आपको गर्ल्स के लिए ये चीज़ बता दे रहा हूँ खास।
तो फिलहाल गाइज इसमें तो यही लिखा हुआ है, हमने आपको ये सब चीज़ दिखा दिया। आप लोग प्लीज़ अपना नाम देख लो, रैंक लिस्ट देख लो, समझ रहे हो। बी एच यू की वेबसाइट पे ऑलरेडी ये सब चीज़ आ चुकी है ना, मेल फीमेल सबका गाइज आ चुका है वहाँ पे, क्लास सिक्स का, क्लास नाइन्थ का, आप यहाँ से ये चीज़ देख सकते हो। मेल फीमेल क्लास सिक्स नाइन्थ का अलग अलग सब कुछ आ गया कैटेगरी वाइज, देख रहे हो इतने सारे बच्चे थे। तो आप यहाँ से अपना नाम वाम देख सकते हो, है ना। अच्छा, थोड़े से जो नीचे रैंक के बच्चे हैं आप लोग चिंता मत करो, है ना, क्योंकि देखो बहुत ज़रूरी नहीं है कि जो सारे बच्चे यहाँ पर रेड लिस्ट में आपको दिख रहे हैं वो सबके सब ही पहुँच जाए। मान लो कुछ बच्चे नहीं पहुँच पाते तो थोड़ा सा नीचे तक जा सकता है, समझ रहे हो। तो ये भी है, इतना लेट होने के कारण हो सकता है बहुत सारे बच्चे लीव करें, तो ये भी फ़ायदा मिलेगा, थोड़ा बहुत नीचे चला जाएगा। लेकिन गाइज आप यहाँ पे नेम देख सकते हो कितने बच्चों का है, मतलब हद है भाई। ये देख रहे हो नौ दस हज़ार कितना है आखिरी तक। अगर सिर्फ O B C N C L की बात करें क्लास नाइन्थ का मेल देख रहे हो दस हज़ार नौ सौ, मतलब लगभग ग्यारह हज़ार तो बच्चे यार ऐसे ही पड़े हुए हैं यहाँ पे। तो इतना तो नीचे नहीं होगा भाई, थोड़ा बहुत है ना। जैसे कि देखो अठारह है तो चलो मान लो चला गया सौ तक, पचास तक, तो बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि बच्चे यार सुनेंगे ना बस कि मेरा सी एच एस में हो रहा है तो सब कूद जाएंगे <laughs> एडमिशन के लिए। तो ये है। बाकी गाइस देखो कोई भी नई नोटिफिकेशन आएगी गर्ल्स के लिए या फिर क्लास इलेवेंथ के लिए भी बहुत ही जल्द आने वाली है, आप लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लो, है ना, बहुत ही जल्द आने वाला है, क्योंकि प्रोसेस अब बहुत ही र-, क्योंकि गाइस अब देखो इनपुट बंद ही चुका है, कुछ ऐसा आपसे मांगा ही नहीं जा रहा है, सारा पोर्टल वोर्टल अब बंद हो चुका है। अब केवल बस उन लोग को रिजल्ट आपको देना है फटाफट, मेरिट लिस्ट और कट ऑफ आपको जारी करना है। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लो, और कोई भी नोटिस आएगी हम आपको सब फटाफट बता देंगे। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और लाइक बटन तो दबा के ही जाना है, है ना। तो यार चलो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।